राम राम, जय श्री श्याम। प्यारे दर्शकों, 800 साल बाद लग रहा है साल का अंतिम भयंकर सूर्य ग्रहण। क्या है इसकी सही डेट, कहां कहां दिखेगा सूतक सही समय, आइए जानते हैं संपूर्ण जानकारी। तो इस साल का अंतिम सूर्य ग्रहण आश्विन माह के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि को लगने जा रहा है। उससे पहले साल का अंतिम चंद्र ग्रहण 18 सितंबर को लगेगा। ये दोनों ही ग्रहण धार्मिक मान्यताओं के अनुसार सूर्य ग्रहण हमेशा अमावस्या के दिन लगता है, जबकि चंद्र ग्रहण पूर्णिमा के दिन लगता है। ये चंद्र ग्रहण पितृपक्ष के प्रारंभ वाले दिन और सूर्य ग्रहण समापन के दिन लगेगा। जब ग्रहण लगता है तो उसका सूतक काल भी शुरू होता है। सूर्य ग्रहण का सूतक काल 12 घंटे पहले और चंद्र ग्रहण का सूतक काल 9 घंटे पहले ही लगता है, जो ग्रहण के खत्म होने के साथ ही समाप्त होता है। से जानते हैं कि इस साल का अंतिम सूर्य ग्रहण कब लगेगा, सूर्य का समय और सूतक काल क्या है, ये सूर्य ग्रहण कहां कहां दिखाई देगा। साल 2024 का अंतिम सूर्य ग्रहण की तारीख। इस साल का अंतिम सूर्य ग्रहण 2 अक्टूबर दिन बुधवार को लगने वाला है। उस दिन आश्विन अमावस्या है। इसके साथ ही उस दिन सर्वपितृ अमावस्या है। उस दिन अज्ञात पितरों के लिए तर्पण, श्राद्ध, पिंडदान आदि किया जाता है। अंतिम सूर्य ग्रहण का समय क्या है? भारतीय समय के अनुसार 2 अक्टूबर को रात नौ बजकर तेरह मिनट से सूर्य ग्रहण प्रारंभ होगा और इसका समापन अगले दिन 3 अक्टूबर को तड़के तीन बजकर सत्रह मिनट पर होगा। सूर्य ग्रहण 2024 सूतक काल। सूर्य ग्रहण का सूतक काल 12 घंटे पहले ही लग जाता है। इस आधार पर देखा जाए तो इस सूर्य ग्रहण का सूतक काल सुबह नौ बजकर तेरह मिनट से लगना चाहिए, लेकिन इस सूर्य ग्रहण का सूतक काल मान्य नहीं होगा। कहने का मतलब यह है कि इस सूर्य ग्रहण का सूतक काल नहीं लगेगा। कहां कहां दिखाई देगा अंतिम सूर्य ग्रहण? इस साल का अंतिम सूर्य ग्रहण चिली और अर्जेंटीना में पूर्ण रूप से देखा जा सकेगा। Peru, New Zealand, Fiji, Brazil, Mexico, Uruguay, America, Paraguay, Ecuador, Antarctica, Tonga आदि जगहों पर आंशिक सूर्य ग्रहण दिखाई देगा। भारत में कहां दिखेगा सूर्य ग्रहण? ये सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा, इस वजह से इसका सूतक काल मान्य नहीं होगा। क्यों लगता है सूर्य ग्रहण? विज्ञान के अनुसार जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच से गुजरता है तो उस समय चंद्रमा के कारण पृथ्वी पर सूर्य का प्रकाश नहीं पहुंच पाता है। इस घटना को सूर्य ग्रहण कहते हैं। ऐसे ही जब चंद्रमा और सूर्य के बीच पृथ्वी आ जाती है तो उस समय चंद्र ग्रहण लगता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार पापी ग्रह राहु और केतु सूर्य या चंद्रमा का ग्रास करने आते हैं, उस समय ग्रहण लगता है। ग्रहण के समय में पूजा पाठ, भोजन बनाना, खाना, सोना आदि वर्जित होता है। मंदिरों के कपाट भी बंद कर दिए जाते हैं। ग्रहण के खत्म होने के बाद मंदिर और घर की सफाई करते हैं, उसके बाद स्नान और दान करते हैं।